प्रिय व्यूअर्स, यह Sanskriti IAS यूट्यूब चैनल का PT think and solve programme है। इस प्रोग्राम के अंतर्गत प्रत्येक दिन upsc और स्टेट पीसीएस से संबंधित पांच प्रश्न व्याख्या सहित उत्तर के साथ आपको दिए जाएंगे। हमें आशा है कि ये प्रोग्राम आपकी तैयारी में मददगार साबित होगा। तो चलिए देखते हैं आज के अपने प्रश्नों की श्रृंखला को। पहले प्रश्न को ध्यान से देखिए। प्रौद्योगिकी विकास परिषद के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही है? यह परिषद प्रौद्योगिकी विकास परिषद अधिनियम उन्नीस सौ पचानवे के तहत गठित एक सांविधिक निकाय है। इस परिषद का गठन शिक्षा मंत्रालय के अधीन वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में किया गया था। स्वदेशी प्रौद्योगिकी के विकास और व्यावसायीकरण को बढ़ावा देने तथा व्यापक अनुप्रयोग के लिए आयातित प्रौद्योगिकी का अनुकूलन करने हेतु इस परिषद को गठित किया गया है। नीचे दिए गए कोड का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। एक और दो, एक और तीन, केवल तीन, एक दो और तीन। सही उत्तर है ऑप्शन बी। चलिए व्याख्या को देखते हैं। प्रौद्योगिकी विकास परिषद अधिनियम उन्नीस सौ पचानवे के तहत वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में इस परिषद का गठन एक सांविधिक निकाय के रूप में किया गया है। विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय के अंतर्गत इस परिषद का गठन किया गया है। स्वदेशी प्रौद्योगिकी के विकास और व्यवसायीकरण को बढ़ावा देने तथा व्यापक अनुप्रयोगों के आयातित प्रौद्योगिकी का अनुकूलन करने हेतु इस बोर्ड को गठित किया गया है। विदित है कि प्रौद्योगिकी विकास परिषद से प्राप्त वित्तीय सहायता से कई स्टार्टअप को PPE kit, mask, thermal scanner, परीक्षण किट, सैनिटाइजर्स तथा चिकित्सा उपकरणों का उत्पादन किया गया है तथा कोविड नाइन्टीन महामारी के विरुद्ध अपना सकारात्मक योगदान दिया है। इस प्रकार कथन एक और तीन सही है, जबकि कथन दो गलत है। और इसका सही उत्तर क्या था? ऑप्शन टू। आज के अपने दूसरे प्रश्न को देखिए। आर्टेमिस प्रोग्राम के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। यह नासा का मानवयुक्त चंद्र मिशन है जो चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर भेजा जाएगा तथा इस प्रोग्राम के माध्यम से पहली बार किसी महिला को चांद पर भेजा जाएगा। उपरोक्त में से कौन से कथन सही है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक ना ही दो। सही उत्तर है ऑप्शन सी। व्याख्या से समझने की कोशिश करते हैं। आर्टेमिस प्रोग्राम नासा का मानवयुक्त चंद्र मिशन है जो उन्नीस में अपोलो कार्यक्रम के बाद पहला मानव युक्त चंद्र मिशन होगा। इस मिशन में 2024 तक एक पुरुष और एक महिला को चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव की सतह पर भेजे जाने की योजना है। विदित है कि इस कार्यक्रम के तहत पहली बार किसी महिला को चाँद पर भेजा जाएगा। हाल ही में इस कार्यक्रम के अंतर्गत नासा ने 2023 में वाइपर नामक अपने पहले मोबाइल रोबोट को लॉन्च करने की घोषणा की है। इस प्रकार कथन एक और दो दोनों सही है और इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी। आज के अपने तीसरे प्रश्न को देखिए। कभी-कभी समाचारों में चावल की किस्में संबंधित राज्य, विलेज राइस असम, बाओधान तमिलनाडु, काला नमक चावल उत्तर प्रदेश। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। केवल एक और दो, केवल दो और तीन, केवल तीन, एक दो और तीन। सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन सी। व्याख्या से डिटेल में समझते हैं। हाल ही में तमिलनाडु के तंजावुर जिले के कुंभकोणम से गैर बासमती चावल की किस्म विलेज राइस का निर्यात घाना व यमन को किया गया है। चावल की ये किस्म प्रोटीन, फाइबर तथा कई खनिजों से संपन्न है। मार्च 2021 में असम से लाल चावल की पहली खेप का निर्यात संयुक्त राज्य अमेरिका को किया गया है। आयरन से संपन्न चावल की ये किस्म असम की ब्रह्मपुत्र घाटी में पैदा की जाती है, जिसमें किसी रासायनिक उर्वरक का प्रयोग नहीं होता है। चावल की इस किस्म को बाओ धान के नाम से भी जाना जाता है, जो असमिया भोजन का एक अभिन्न अंग है। गैर बासमती सुगंधित चावल की एक अन्य किस्म काला नमक को मुख्य रूप से उत्तर प्रदेश के तराई क्षेत्र में उगाया जाता है। इस चावल को मार्च 2021 में सिंगापुर को निर्यात किया गया है और इसीलिए कथन एक और दो दोनों गलत हैं, जबकि कथन तीन सही है। और इसका सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन सी। बढ़ते हैं आज के अपने चौथे प्रश्न की ओर। क्षुद्र ग्रह के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। अधिकांश क्षुद्र ग्रह पृथ्वी और मंगल ग्रह के मध्य के क्षेत्र में सूर्य की परिक्रमा करते हैं तथा यह ग्रहों के निर्माण के बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं, जो सौर मंडल के निर्माण के समय से अवशेष के रूप में बचे रह गए हैं। उपरोक्त में से कौन से कथन सही हैं? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक ना ही दो। सही उत्तर को चुनिए, क्या होगा? ऑप्शन बी। व्याख्या को देखते हैं। क्षुद्र ग्रह मंगल और बृहस्पति ग्रह के मध्य के क्षेत्रों में सूर्य की परिक्रमा करने वाले सूक्ष्म को लेकर विशाल आकार के चट्टानी पिंड होते हैं। यह ग्रहों के निर्माण के बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं, जो सौर मंडल के निर्माण के समय से अवशेष के रूप में बचे रह गए हैं।
इनका निर्माण हमारे सौरमंडल के अन्य पिंडों की उत्पत्ति के समान ही आरंभिक दौर में हुआ है, इसलिए ये सौरमंडल की उत्पत्ति को समझने में हमारी सहायता करते हैं। नासा के अनुसार 1 जून को संभावित रूप से खतरनाक के रूप में वर्गीकृत 2021 KT1 नामक क्षुद्र ग्रह पृथ्वी के निकट से गुजरा है। इस क्षुद्र ग्रह की पृथ्वी से निकटतम दूरी 4.5 मिलियन किलोमीटर की होगी और इसीलिए कथन एक गलत है और कथन दो सही है। और इसका सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन बी। आज के अंतिम प्रश्न को देख लेते हैं। निम्नलिखित में से किन संगठनों की स्थापना विनायक दामोदर सावरकर ने की थी? अभिनव भारत समाज, अनुशीलन समिति, भारत नौजवान सभा। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। केवल एक, एक और तीन, दो और तीन, एक, दो और तीन। सही उत्तर है ऑप्शन ए, यानी कि अभिनव भारत समाज। व्याख्या से समझते हैं। 28 मई अठारह सौ तिरासी को महाराष्ट्र के नासिक जिले में जन्मे भारतीय स्वतंत्रता सेनानी विनायक दामोदर सावरकर ने 1904 में मित्र मेला नामक संस्था की स्थापना की थी, जो आगामी समय में एक गुप्त सभा अभिनव भारत समाज में परिवर्तित हो गई। विदित है कि अनुशीलन समिति की स्थापना 1902 में पी मित्रा और भारत नौजवान सभा की स्थापना 1926 में भगत सिंह ने की थी। इस प्रकार कथन एक सही है जबकि कथन दो और तीन गलत है और इसका सही उत्तर क्या था? Option A.